आप सबीका स्वागत करती हूँ सूपर स्काय क्लासेस में और जैसा कि आप लोग मेरे साथ पढ़ते हैं हिंदी का सेशन और हम कुछ प्रैक्टिस सेशन को हम कवर अप करते हैं आपके CRPF के लिए आपका एक्जाम जैसा की नजदीक आने वाला है और हमने जो क्वेशन के नं आपको इस चैनल पर मिलेगी तो जितने भी लोग नए इस वीडियो को देख रहे हैं आप चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगे आज का जो सेशन है वो हिंदी का होने वाला है जिसमें हम 40 क्वेशन को लगबग कवर करेंगे जो कि आपके CRPF के एक्जाम के point of view से बहुत ही ज़ादा important होने वाले हैं तो चलिए बिना किसी देरी के start करते हैं आज का पहला सवाल सवाल number एक देख लेते हैं कि निमलखित में से शुद्वर्तनी वाला शब्द कौन सा है वर्तनी का मतलब होता है spelling यानिके लिखने का तरीका शुद्वर्तनी हमसे ठीक है प्रमानिक होता है तो प्रमानिक तो होगा नहीं प्रमानिक नहीं है प्रमानिक लिखने का जो सही तरीका है वो यह है प्रमानिक एक मात्रा नहीं लगी है उसमें प्रमानिक लिखने का सही तरीका आपका यह हो जाएगा ठीक है इसी के साथ अगले सवाल की तरफ आपका जो रिखांके शब्द है वो घुमा है, वाक्य को पढ़ लेते हैं, वाक्य क्या कहता है, कि साधू माला घुमा रहा था, अगर आपको इस वाक्य को दुबारा लिखना है, तो क्या लिखना होगा, घुमा जो शब्द है, उसको अगर पतिस्थापित करना है, तो फेर लिखेंगे फेक लिखेंगे नचा रहे हैं चला लिखेंगे साधू माला फेर रहा फेक रहा नचा रहा या चला रहा जाहिर सी बात है माला जो है वो फेरी जाती है ठीक है माला फेर ना होता है तो विकल्प नंबर ए आपका सही हो जाएगा इस वाक्य को प्रतिस्थापित कर करने के लिए ठीक है बढ़ते हैं अगले प्रशनी की तरफ देख लेते हैं सवाल नंबर तीन क्या कहता है आपसे कि दिये गए वाक्य का वह भाग ज्यात करें जिसमें कोई तुटी है और यदि कोई तुटी नहीं है तो कोई तुटी नहीं है वाले विकल्प को आपको चयन क करना है देखे जब भी आप इस तरीके के प्रशनों को देखेंगे मैं आप लोगों से गुजारिश करती हूँ एक बार ध्यान से पढ़ लेंगे एक बार एक बिंदी की भी मिस्टेक हो जाती है कई बार ऐसे प्रशनों में ठीक है तुटी मिल जाती है तो ध्यान से पढ़ तुप्टी है, सर्दार भगत सिंग ने, कोई तुटी नहीं है या फासी पर, देखें, चढ़ना पड़ा बिल्कुल सही है, सर्दार भगत सिंग ने, सर्दार अगर आप बोल के देखेंगे इस वाक्य कुख तो आपको पता चल जाएगा कौन से हिस्से में तुटी है, सर्द अगले प्रश्न की तरफ मुहावरे का सही युगम आपको चयन करना है, यानि कि यहाँ पर मुहावरे दिये हैं, कौन सा मुहावरा सही अर्थ व्यक्त करता है, वह आपको सही विकल्प चयन करना है, देख लेते हैं, क्या दिया गया है, ओप्शन ए दिया है, विकल्प नंब गमंड से चूर होना, आग लगाना, धोका देना, आग दिखाना, सुख होना, या आख बिछाना, गुस्से में होना, कौन सा जो युग में है, कौन सा जो जोड़ा है मुहावरे का, वो सही अर्थ व्यक्त करता है, तो आपका option number एक कहते हैं, आजकल उसकी आखों में कुछ ज सही विकल्प हो जाएगा, ठीक है, बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, सवाल number 5 देख लेते हैं, दिये गए वाक्यान्ष के लिए एक शब्द आपको बताना है कि वाक्यान्ष के लिए एक शब्द क्या होगा, जो इंद्रियों से जाना जाना जा सके, ठीक है, देखें, न जो इंद्रियों से नहीं जाना जा सकता, उसको हम कहते हैं अगोचर, अगोचर आपका सही आंसर या सही विकल्प हो जाएगा, ठीक है, यह सवाल इंपोर्टन्ट है आपके एक्जायम के पॉइंट ओफ व्यू से, ठीक है, बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, सवाल number 6 दे गुलनशीलता, विद्धमानता, मिलावट या उपस्तिथी, ठीक है, सही विकल्प हो जाएगा, गंगा में प्रदूशन के विद्धमानता होती है, गुलनशीलता नहीं होगा, सही विकल्प आपका भी हो जाएगा, प्रशनों को बहुत ध्यान से पढ़ेंगे, जब भी आ इस समय बच्चे स्कूल को जा रहे हैं, जा रहे हैं स्कूल बच्चे या फिर इस समय क्या होगा, सही विकल्प किस हिस्से में तुर्टी है, किस भाग में तुर्टी पूछी गई है, इस समय बच्चे स्कूल को जा रहे हैं, तो इस समय सही लिखा है, बच्चे भी सही है, स स्कूल में जा रहे हैं या स्कूल की तरफ जा रहे हैं, ठीक है, आपका जो इससे में गलती हो जाएगी वो इस पार्ट में है, स्कूल को, ठीक है, यहाँ पर यह option number B हो जाएगा, स्कूल को नहीं होगा, स्कूल की तरफ जा रहे हैं या स्कूल में जा रहे हैं, आपका सही वि पूछा गया जहां वाक्य की बात होगी वहां पर आपको थोड़ा सा presence of mind जादा यूज करना पड़ेगा और वाक्य को ध्यान से पड़ना पड़ेगा ठीक है पहले सवाल को ध्यान से पड़ लेते हैं कि दिये गए वाक्य में शुद शब्द अचा ये उपर का लिखा हुआ ह रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उप्युक्त विकल्प का चयन करें और यदे इसे प्रतिस्थापित करने की आविशक्ता नहीं तो विकल्प किसी बदलाव की आविशक्ता नहीं का आपको चयन करना है वाक्य पढ़ लेते हैं क्या दिया है आपको वाक्य दिया है इस कमरे में केवल दो लोग एक लड़का और एक लड़की बैठी है ठीक है किसी बदलाओ की आविशकता नहीं है एक लड़की बैठा है एक लड़की बैठे है या कई लड़की बैठे हैं क्या होगा इसका सही विकल्प देख लेते हैं फिर से एक वर्फ आधके को पढ़ लेते हैं इस कमरे में केवल दो लोग एक लड़का और एक लड़की यानि क्या दोनों की बात हो रही है ना मैं बैठा बोल सकती हो ना मैं बैठी बोल सकती हूँ, दोनों के लिए common जो शब्द यूज होगा, वो बैठे होगा, एक लड़का और एक लड़की बैठे हैं, ठीक है, तो सही विकल्प आपका option number C, यानकि विकल्प C सही हो जाएगा, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, सवाल number 9 आप से पूछा गया है, सुमती मती मीन्स होता है बुद्धी, सुमती आपको पढ़के ही पता चल जाएगा, मती मीन्स बुद्धी होता है, सुमती मतलब अच्छी बुद्धी, कुमती कहते हैं, किस कुमती का है, तो विकल्प number A आपका, इसकी according सही हो जाएगा, सवाल number 9 का जो सही बताना है, ठीक है, अपने ही कुल का नाश करने वाला, विबीशन, कुलीन, कुलंगार या कुप मुंडग, मंडूग, इसका सही option होगा, कुलंगार, जो अपने ही कुल का नाश करता है, उसे कुलंगार कहते हैं, ठीक है, next question की तरफ बढ़ते हैं, सवाल number 11, कि निमलिखित प्रश्ण में से दिये गए चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें, जो मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता हो, देखो पौबारा होना वाक के दिया है, आपको मुहावरा दिया है, अब इसका अर्थ आपको चयन करना है, कि प्रियवचन बोलना, खूब लाब होना हार जाना या बहुत खुश होना क्या अर्थ होगा पॉबारा होना पॉबारा का होने का मतलब होता है खूब लाब होना यानि कि विकल्प नंबर भी आपका सही हो जाएगा साधरन बोल-चाल में भी आप लोगों ने अगर आप गाउंसे विलोग करते हैं तो लोग काफी इस word का इस्तिमाल करते हैं कि उसके तो पौबारा हो गए है यानि कि उसको अचानक खुब लाब हुआ है ठीक है नेक्स कोशन देख लेते है शुद्ध वर्तिनी वाला शब्द कौन सा है सवाल नमबर बारा है आपके सामने चार शब्द लिखे गए है और आपको बताना है कौन सा तरीका हासल लिखने का सही है बोल कर रके देखेंगे हासल हासल आपका लिखने का जो तरीका होता है वो होता है ये सा से सपेरा आता है और छोटी एकी मात्रा इसमें लगती है इसमें मात्रा गलत है, इसमें शह गलत है, इसमें भी शह गलत है, विकल्प नमबर B आपका correct हो जाएगा, next question देख लेते हैं, सवाल नमबर 13 है कि रिक्तिस्थान भरने के लिए सबसे उप्युक्त विकल्प का आपको चयन करना है, वह भीक डैश गुजर करता है, अब भीक त भीक मांग कर गुजर करता है, क्योंकि देखर ऐसा थो भी हो यह भी बोला जा सकते है कि भेक देना, लेकिन यहां गुजर करने की बात रही है, तो यहां भीक मांग कर जो है, वह उप्युक्त विकल्प आपका हो जाएगा, यानि सवाल नमबर 13 आपको जो सही जवाब होग वो आपका भीक मांग कर हो जाएगा, ठीक है, बढ़ते हैं इसी सीक्वेंस में सवाल नमबर 14 की तरफ दिये गए शब्द का विलोम चुनना है, अस्वीकार का आपको विलोम शब्द बताना है, यानि कि उल्टा मतलब बताना है, ठीक है, अस्वीकार का अपकार, अनुदात, अनुदारे या अंगीकार, ठीक है, अस्वीकार का जो विलोम शब्द होगा, वो आपका होगा अंगीकार, अंगीकार आपका सही शब्द हो जाएगा, विलोम शब्द इस शब्द का सही ये होगा, ठीक है, बढ़ते हैं, next question की तरफ सवाल नमबर 15, तीर का प्राइवाची पूछा है आपसे तीर का प्राइवाची यानी समानार्थी क्या होगा option देख लेते हैं सर, कर, शर या फिर नाओ, यहाँ पर सर नहीं होगा यहाँ पर शिर होगा ठीक है, पंदरवे सवाल का आपका तीर का जो प्राइवाची होगा वो शिर होगा देखते हैं, नेक्स सवाल आपसे क्या कहता है? रिक्थिस्तान को भरने के लिए सबसे उप्युक्त विकल्पका आपको चैण करना है, वाक्य पढ़ लेते हैं कश्मीर में विदरोहियों का अब विदरोहियों का क्या हो सकता है? विशाद, कंप, आतंक या त्रास कश्मीर में विद्रोहियों का आतंक था option number C हो जाएगा आतंक था या है जो भी आप लिखना चाहिए यहाँ पर typing mistake हो रखिए ठीक के कश्मीर में विद्रोहियों का आतंक था या है next question देख लेते है वाक्यांश के लिए एक शब्द आपको पूछा गया है जिसके मन में दया का अभाव हो यानि कि कमी हो दयावा, निर्दय, दयाभाव या निर्दय सही विकल्ब होगा जिसके मन में दया का अभाव हो यानि कि दया नहीं होती है उसे हम कहते हैं निर्दय ठीक है, बिना दया भावना का, option number D आपका सही हो जाएगा, next option देख लेते, सवाल number 18, कि दिये गए वाक्य कि किस भाग में तुटी है, वह तशकरी करते पकड़ा गया, करते में तुटी है, तशकरी में है, पकड़ा गया, या फिर वह, देखें यहाँ पर जो तशकरी लिखा हुआ है, वो गलत लिखा गया है, तशकरी लिखने का जो सही तरीका हो, तशकरी नहीं होता है, तशकरी होता है, तशकरी का मतलब चोरी, आपका सही विकल्प भी हो जाएगा, ठीक है, आपके तशकरी लिखने के पैटन में गलती होती है, है, चलिए सीक्वेंस में देख ल आपको चयन करना है शब्द दिया है विष्णू ऑप्शन दिये है तापस गोविंद गिरीश या शंकर सही आपको इसका समानार्थी शब्द बताना है या फिर प्रायवाची शब्द आपको बताना है विष्णू का जो प्रायवाची होता है या समानार्थी जो शब्द होत गोविंद होता है यह वीडियो देखे हो आपको एग्जाम में बहुत हेल्प करने वाली है बहुत ही कम समय में जादा से जादा क्वेश्चन हम इसमें कवर करने की कोशिश कर रहे हैं तो एक्जाम से पहले इस वीडियो को जरूर देखिएगा और अपने फ्रेंज के साथ मे आपको चयन करना है और यदि इसे प्रतिस्थापित करने की आविशक्ता नहीं है तो किसी बदलाव की आविशक्ता नहीं का आपको चयन करना है सबाक्य पढ़ लेते हैं पूजनिय गुरुजी आ रहे हैं पूजनिय गुरुजी पूजनिय गुरुजी किसी बदलाव की आ ठीक है तो विकल्प नंबर B आपका सवाल नंबर 20 का हो जाएगा नेक्स कोशिन की तरफ बढ़ते हैं सवाल नंबर 21 देख लेते हैं आज का क्या कहता है सही वर्तनी वाले शब्द का आपको चयान करता है देखिए वर्तनी मुहावरा और वाके से रेलेटेड क्वेशन आपक सही लिखा है कारेकरम सही लिखा है जबाब सही लिखा है दसहराट सही लिखा है ठीक है देखें देख लेते हैं क्या शब्द सही लिखा है यहां जो आराधना लिखा है मींज जो पूजा होती है आराधना यहां सही लिखा है कारेकरम गलत लिखा गया है जिसको लिखने का सही तरीका यह होता है कारिकरम ऐसे लिखते है जवाब नहीं होता है जवाब होता है ठीक है दसहरा नहीं होता है दशहरा होता है ठीक है तो आपकी सही वर्तनी पहला हो जाएगा बाकी की सही वर्तनी या मैंने आपको यहाँ पर बता दी है बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ सवाल नंबर 22 देख लेते हैं क्या कहता है कि दिये गए वाक्य के किस भाग में तुटी है ठीक है बौध बिहार में कई भिक्षू रहते थे रहते थे में गलती है भिक्षू में बौध बिहार में या में कही देखे, बहुत बिहार नहीं होता है, बहुत विहार होता है, बिहार तो state का नाम है, ये गलत है, ठीक है, तो आपका विकल्प भी सही हो जाएगा, लिखने का तरीका आपका बहुत बिहार जो है, वो गलत लिखा गया है, बहुत विहार होता है, ठीक है, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं सवाल नमबर 23 देख लेते हैं क्या कहता है दिये गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए सही विकल्प का आपको चयन करना है और यदि इसे प्रतिस्थापित करने की आविशक्ता नहीं है तो उस विकल्प का आपको चयन करना है वाक होता तो जोरों से आता, यहाँ पर हवा लिखा गया है, तो सही विकल्प आपका option number C हो जाएगा, हवा जोर से बहे रही है, ठीक है जोरों से नहीं सही विकल्प आपका C हो जाएगा बढ़ते हैं next question की तरफ सवाल number 24 देख लेते हैं दिये गए वाक्यांश के लिए आपको एक शब्द बताना है, कठिनाई से होने वाला, असाद्धे आसान या श्रम शाद्धे या कश्ट साद्धे, ठीक है असाद्धे तो मतलब होता जो हो ही नहीं सकता, अब कठिनाई की बात करिये तो आसान भी नहीं होगा श्रम शाद्धे या कश्ट साद्धे ठीक है कठिनाई से होने वाला, यानि कि आपको मेहनत करनी पड़ेगे, इसमें श्रम दिखाना पड़ेगा तो श्रम शाद्धे आपका विकल्प सही हो जाएगा मेहनत से करने वाला काम है ठीक है नेक्स कोशन की तरफ देख लेते हैं सवाल नंबर 25 आपसे क्या कहता है कि देखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उप्युक्त विकल्प का आपको चैन करना है वाक्य पड़ लेते हैं क्या कहता है वह एक सब्तहा में वापस लौट आया इस तरीके के वाक्य में कई बार करवा चुकी हूँ देखिए वह एक सब्तहा में बिल्कुल सही लिका है लेकिन वापस लौट आया या तो लौट आया या वापस आया देख लेते हैं कौन सा सही है वे वापस लौट आये नहीं होगा वे नहीं होगा क्योंकि यह वे की बात हो रही है एक ही विक्ति की बात हो रही है किसी बदलाओ की आविशक्ता नहीं वे है वापस आया वे है एक सब्तहा में वापस आया ठीक है या वे है वापस आया एक सब्तहा में ठीक है वापस और लॉड तोनों एक ही बात है तो दो शब्द एक साथ नहीं मैच होते हैं ठीक है next question की तरफ पढ़ते है next question देख लेते हैं क्या कहता है आप से कि दिये गए शब्द का आपको विलोम शब्द बताना है शब्द दिया है आपको व्रद व्रद का आपको क्या बताना है विलोम शब्द बताना है देख लितने स्क्रीन पर क्या क्या option आपको दिये गए है यूवक बालक किशोर या फिर शिशु सही विकल्प होगा व्रद का बूढ़ा मतलब बूढ़ा का बच्चा बच्चा यानि की बालक ठीक है बालक आपका सही option हो जाएगा option number B आपका correct हो जाएगा सवाल number 26 था आज का ये बढ़ते हैं next question की तरव सवाल number 27 देख लेते हैं कि रिक्तिस्थान की पूर्ती के लिए सबसे उप्युक्त शब्द का आपको चयन करना है पश्यों का जुंड चारों और पानी की डैश में घूम रहा था पकड में अनुसंधान में तलाश में या चाहा में देखे पानी की तलाश में ही घूमेगा ठीक है अनुसंधान नहीं करेगा पकड़ नहीं होती है पानी की पानी की तलाश में घूमेगा ठीक है सही विकल्प आपका option number C हो जाएगा पानी की तलाश में घूम रहा था next question की तरफ पढ़ते हैं सवाल number 28 दिये गए वाक्यान्ष के लिए एक शब्द का आपको चयन करना है जिसका जनम शरीर से हुआ हो उसको क्या कहते हैं अंडच, पिंडच, शरीरज या फिर पार्थिव इसका सही विकल्प हो जाएगा जिसका जनम शरीर से हुआ हो उसे पिंडच कहते हैं कन्फ्यूज मत हो येगा और ये एक्जाम के पॉइंट ओफ व्यू से कई एक्जाम में आपसे पूछ लिया जाता है ये important question है ठीक है? काफी बार देखा गया है repetitively आपसे पूछा जाता है विद्वान का आपसे प्राइवाची पूछा गया है सवाल नंबर 29 में देख लेते हैं क्या है विकल्प? रिशी, मनीशी तपस्वी या फिर मुनी विद्वान का जो आपका प्राइवाची हो जाएगा देखे, eliminate भी कर सकते हैं आप गलत options को निकाल भी सकते हैं जैसे कि यहां रिशी दिया है तपस्वी दिया है, मुनी दिया है जो कि सिमिलर है अगर तीन शब देख जैसे हैं तो वो तो आंसर में हो नहीं सकते एक जैसा विकल्प तो नहीं देंगे तो सही विकल्प आपका option number B यानि कि मनीशी विद्वान का प्राइवाची हो जाएगा बढ़ते हैं next question की तरफ सवाल number 30 देख लेते हैं क्या कहता है कि रिक्तिस्थान की पूर्ती के लिए सबसे उप्युक्त विकल्प का आपको चयन करना है कि देश में उद्धोग धंदों की डाश हुई है प्रोनती, प्रगती, गती या फिर उन्नती देखें उन्नती होती है उद्धोग धंदों की क्या होती है उन्नती होती है हम अकसर नियूस पिपर वगरा में ऐसे sentence ऐसे वाक्य को पढ़ते हैं तो option number D आपका सवाल number 30 का हो जाएगा ठीक है बढ़ते हैं सवाल number 31 देख लेते हैं क्या है आपसे पूछा गया है शब्द का समानार्थी शब्द आपसे पूछा गया है किरन का आपसे शमानार्थी शब्द पूछा गया है यहां मेरे पास विकल्प नहीं है लेकिन मैं आपको बता देती हूँ एक विकल्प यहां से missing है जाए typing error है क्योंकि इन में वो विकल्प है नहीं जो इसका प्राइवाची हो सकता है तो किरन का आपको प्राइवाची शब्द बताना है मैं आपको बता देती हूँ किरन का जो प्राइवाची शब्द होता है वो रश्मी होता है इसी के साथ बढ़ते हैं सवाल नंबर 32 की तरफ मुहावरे से पूछा गया है मुहावरा दिया है आपको माथा ठनकना इस मुहावरे का आपको सही अर्थ बताना है कि चोट लगना संशय होना, गुस्सा होना या चिंता करना देखो कभी कबार अपने सुना होगा जनरल भाशा में या साधारन बोलचाल में हम लोग कह देते हैं कि इस बात पर मेरा माथा ठनक गया यानि कि मुझे शंका हुई क्वेशन नंबर 32 का अंसर देखते हैं सवाल नंबर 33 क्या कहता है रिक्तिस्तान की पूर्ती के लिए सबसे उप्युक्त विकल्प का आपको चैन करना है देखें सवाल बहुत आसान है लेकिन ये सवाल अकसर एक्जैम्स में पूछ लिया जाता है चडिया की आवाज, पत्तों की आवाज, उल्लूओं की आवाज, हवा की आवाज को क्या कहते है इन आवाजों से रिलेटिड क्वेशन आपको देखने को मिल जाते है तो ऐसे सवालों को हलके में मत लीजेगा ऐसे सवाल कई बार पूछ लिये जाते है तो चडिया क्या करती है, जहर सी बात है, बहुत छोटा सा प्रश्ण आप से पूछा गया है, चडिया मिम्याती तो है नहीं, चडिया चहाती है, ठीक है, ना ही भौकती है, ना ही धारती है, चडिया प्यार से चहाती है, तो आपशा विकल्प नंबर भी आपका सही हो इसी के साथ next question देख लेते हैं, मुहावरे का आपको सही अर्थ बताना है कि कौन सा मुहावरा कि अर्थ को सही व्यक्त करता है, मुहावरा दिया है आपको गर्दन पर सवार होना, बुरी हालत करना, गले पढ़ना, पीछाना चोड़ना या जान से मार देना, कहता है वो तो मे गले पढ़ना आप कह सकते हैं, कह सकते नहीं, गले पढ़ना ही होता, गर्दन पर सवार होना आपका, गले पढ़ना आपका सही विकल्प हो जाएगा, next question देख लेते हैं, सवाल नंबर 35 देख लेते हैं, क्या कहता है, दिये गए वाक्य में रिखांकित खंड को प्रतिस्थ इसे आपित करने के आविशक्ता नहीं है, तो वही विकल्प आपको चयन करना है, ठीकें, उसे तत्कालिक साहिता चाहिए थी, underline कर देती हूँ, और एखांकित कर देती हूँ, क्ौन सा शब्द है, तत्कालिक लिखा गया है, तत्कालिक साहिता, किसी बदलाव की आविशक गया है यानि कि आपके option नंबर डी जो है वो सही हो जाएगा तातकालिक सहेता होती है ठीक है कहता है ततकाल तातकालिक अर्जिंट सवाल नंबर 36 देख लेते हैं कि दिये गए भागय का वह भाग ज्याद करें जिसमें कोई तुटी है या दी कोई तुटी नहीं है तो उस option का आपको चयन करना है निंदा की उदम ही हींता और कमजोरी से होता है निंदा की उदम ही हींता और कमजोरी से होता है ठीक है निंदा की उदम निंदा का उदम होगा यानि कि आपके first portion में गलती है जो के विकल्प आपके D में दी गई है ऐसे प्रशनों को हल करने के लिए आप वाक्यों को ध्यान से पढ़ेंगे जब आप ध्यान से पढ़ेंगे आपको खुद बाखुद पता चल जाएगा कि तुर्टी आपके कौन से हिस्से में है इसी के साथ next question देख लेते हैं विवाद का आपसे विलोम शब्द पूछा गया है प्रवाद, निर्विवाद, प्रतिवाद या फिरवाद विवाद मतलब लड़ाई जगड़ा, किसी से बहस होना और इसका विलोम क्या हो जाएगा निर्विवाद ठीक है, option number B आपका correct हो जाएगा ठीक है, सवाल number 37 हमने आज का किया था अगला सवाल देख रहते हैं, सवाल number 38 क्या कहता है दिये गए वाक्यानिश के लिए आपसे एक शब्द पूछा गया है तारो भरी रात के लिए इन में से सही विकल्प क्या होगा तारो भरी रात प्रदोश होगा, निशित होगा, पूर्वान होगा या विभावरी होगा तारो भरी रात का जो सही विकल्प है वो D होगा तारो भरी रात के लिए वाक्यानिश के लिए एक शब्द जो है वो यह है तारो भरी रात के लिए विभावरी शब्द उप्युक्त है यानि कि वो कल्प नमबर D आपका सही हो जाएगा नेक्स कोशन की तरफ बढ़ते हैं सवाल नमबर 49 क्या कहता है कि दिये गए वाक्य का आपको वह भाग ज्यात करना है जिसमें कोई तुटी है और यदि कोई तुटी नहीं है तो आपको वह उप्शन टिक करना है कि बसंत के आगमन से ही शीत की कोप अद्रश्य हो गया देखें पढ़ते ही पता चल रहा है बसंत के आगमन में कोई दिक्कत नहीं है अच्छी बात है बसंत आ गया है लेकिं सेही शीत की प्रकोप नहीं होती है शीत का प्रकोप होता है इस हिस्से में गलती है यानि कि दूसरे भाग में गलती है जो हमें option number B में दिया गया है यहां sequence में थोड़ा typing error है वो आप लोग देख लीजेगा ठीक है दो आपका दूसरे भाग में गलती है ठीक है बढ़ते हैं आज के last सवाल की तरफ सवाल number 40 देख लेते हैं क्या कहता है सही वर्तनी वाला आपको शब्द बताना है यानि कि सही लिखने का आपको तरीका बताना है उजवल लिखने का सबसे सही तरीका यानि कि सही वर्तनी कौन सी है उजवल होता है उजवल नहीं होता है दो जगे उजवल दे रखा है उजवल होता है ठीक है option number C आपका correct हो जाएगा उजवल लिखने की सही वर्तनी आपकी option number C है तो guys यह थे आज के कुछ 40 सवाल जो हम लोगों ने आपके साथ cover किये थे जो कि आपके exam के point of view से बहुत important रहने वाले हैं और अगर video पसंद आई हो तो like कीजेगा और चैनल पे अगर नए है तो subscribe ज़रूर की देगा जल्दी मिलेंगे नई video के साथ तब तक के लिए have a great day thank you so much